नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jharkhand में चलेगा एक माह का बीमा कराए अभियान। ग्रामीण विकास सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने सभी उपायुक्तों को एक महीने का बीमा कराए अभियान सुरक्षित भविष्य सुखी परिवार को संचालित करने का निर्देश दिया है। यह अभियान 7 अगस्त से 7 सितंबर तक चलेगा। बता दें, सचिव ने उपायुक्त को स्वयं सहायता समूह से जुड़ी ग्रामीण महिलाओं व उनके पतियों को प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, अटल पेंशन योजना एवं आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से जोड़ने के लिए कहा है। बता दें, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एवं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के लिए प्रीमियम की राशि स्वयं सहायता समूह की महिला प्रति सदस्य साढ़े तीन सौ रुपये अपने समूह से ब्याज मुक्त कर्ज के रूप में ले सकेंगी। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार 10 अगस्त को jharkhand के उत्तरी तथा मध्य भाग में भारी बारिश हो सकती है। राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश का अनुमान है। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार देवघर, धनबाद, दुमका, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, गिरिडीह में मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र बना हुआ है। इसका असर jharkhand के कुछ इलाकों में अगले दो से तीन दिनों में दिख सकता है। jharkhand के सरकारी स्कूलों में महीने में दो जांच परीक्षा होगी। राज्य के सरकारी स्कूलों में शुक्रवार से कक्षा नौ से बारहवीं तक की कक्षाएं शुरू हो गई है। बता दें, विद्यार्थियों की पढ़ाई को लेकर शिक्षा सचिव के निर्देश के अनुरूप jharkhand शिक्षा परियोजना ने पत्र जारी किया है। इसमें संबंधित विषय के शिक्षकों को प्रत्येक पंद्रह दिन पर जांच परीक्षा आयोजन करने को कहा गया है। इसके लिए प्रश्न विद्यालय स्तर पर ही तैयार किए जाएंगे। बता दें, परीक्षा की कॉपी विद्यार्थी शिक्षक के पास जमा करेंगे। शिक्षक मूल्यांकन पश्चात एक सप्ताह के अंदर कॉपी विद्यार्थी को वापस कर देंगे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनेगा हटिया का हॉकी स्टेडियम। jharkhand की बेटियों ने ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम की ओर से अपना जलवा बिखेरा तो रेलवे को भी अपने स्टेडियम की याद आने लगी है। बता दें, हटिया के हॉकी स्टेडियम को रेलवे ने एस्ट्रोटर्फ की सुविधा से लैस कर दिया है। इसके बावजूद राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मैच नहीं हो पा रहे हैं। कुछ कमियां रह गई है। jharkhand की बेटियों के ओलंपिक में करतब दिखाने के बाद हटिया स्टेशन को और उन्नत बताने की योजना पर मंथन शुरू हो गया है। jharkhand के पारा शिक्षक बिहार की तर्ज पर होंगे अस्थायी। jharkhand के पारा शिक्षकों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने आश्वासन दिया है कि कोई भी पारा शिक्षक हटाए नहीं जाएंगे। राज्य में पारा शिक्षकों की संख्या पैंसठ हजार है। वे बिहार की तर्ज पर jharkhand में नियोजित होंगे।
शिक्षा मंत्री के साथ पारा शिक्षकों की वार्ता में इस बात पर सहमति बनी है। पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा के आधार पर उनका स्थायीकरण होगा। बता दें, पारा शिक्षकों को आकलन परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए तीन अवसर मिलेगा। वैसे पारा शिक्षक जो तीन बार में भी उत्तीर्ण नहीं हो पाएंगे उन्हें सेवा से हटाया नहीं जाएगा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो मंगलवार को इसे लेकर विभाग के पदाधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। दूसरे राज्यों से झारखंड लौटने वाले पुलिसकर्मियों व जवानों को क्वारंटाइन में रहना होगा। दूसरे राज्यों या अवकाश से झारखंड लौटने वाले पुलिसकर्मियों, पैरामिलिट्री फोर्स, सीआरपीएफ आदि के जवानों का सात दिनों तक क्वारंटाइन में रहना अनिवार्य होगा। वे होम क्वारंटाइन में रहेंगे या पुलिस लाइन में इसकी व्यवस्था की जाएगी। बता दें, राज्य सरकार ने केरल, महाराष्ट्र सहित कुछ राज्यों में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए यह निर्णय लिया है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इसे लागू करने को लेकर पुलिस महानिदेशक को पत्र लिखा है। क्वारंटाइन में रह रहे पुलिसकर्मियों में सात दिनों के भीतर किसी पुलिसकर्मी या जवान में कोरोना के लक्षण मिलने पर उसे अनिवार्य रूप से कोविड अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा। नियोजन नीति से कई भाषाओं को हटाने को लेकर सियासत तेज। झारखंड में सरकारी नियुक्तियों के लिए चयनित एक दर्जन भाषाओं में से द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्राप्त कई भाषाओं को हटा दिए जाने को लेकर सियासत तेज हो गई है। बता दें, झामुमो जहां इसे ऐतिहासिक फैसला बता रही है, वहीं विपक्षी दल भाजपा और आजसू ने इसके विरोध में आंदोलन की चेतावनी दी है। सत्ताधारी दलों में से भी सरकार के इस कदम को लेकर असमंजस की स्थिति है। कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे ने अंगिका की अनदेखी पर सवाल खड़े किए हैं। झारखंड के स्कूलों में कक्षा दसवीं में पढ़ेंगे नौवीं का पाठ। कोरोना के संक्रमण में कमी आने के बाद शिक्षा व्यवस्था को एक बार फिर पटरी पर लाने की कोशिश शुरू हो गई है। बता दें, झारखंड के सरकारी स्कूलों में नया तरीका अपनाया जा रहा है। इसके तहत सरकारी स्कूलों में कक्षा नौ से बारहवीं तक शुरू हुई ऑफलाइन कक्षाओं में पहले दो घंटे पिछली कक्षा की छूटी हुई पढ़ाई पूरी कराई जाएगी। शेष दो घंटे उस कक्षा की पढ़ाई होगी जिसमें विद्यार्थी नामांकित हैं। बता दें, नए सत्र में दसवीं में दाखिला लेने वाले छात्रों को पहले नौवीं का कोर्स पूरा करना होगा। ग्रामीण इलाकों में कोरोना जांच के लिए मोबाइल वैन। रांची जिले के ग्रामीण इलाकों में कोरोना की जांच में तेजी लाएगी। बता दें, कोरोना जांच केंद्र के साथ मोबाइल वैन भेजकर भी जांच की जाएगी। इसके लिए उपायुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। सभी बीडीओ को अपने अपने गांव की पहचान कर यह बताने को कहा है कि किन गांवों में मोबाइल वैन भेजना जरूरी है, वहां तत्काल मोबाइल टेस्टिंग टीम जाएगी और जांच करेगी। झारखंड में सैंतीस नए केस मिले हैं, जो रांची से नौ, पूर्वी सिंहभूम से तीन, बोकारो से सात, धनबाद से चार, रामगढ़ से एक, देवघर से पाँच, खूंटी से दो, सिमडेगा से चार, साहिबगंज से एक, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में बयालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ इक्कीस है। भारत में उनचालीस हज़ार इकसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख नौ सौ पैंतालीस है।
मोराबादी मैदान में स्वतंत्रता दिवस परेड का अभ्यास शुरू। रांची में स्वतंत्रता दिवस समारोह की तैयारी शुरू हो गई है। शनिवार से परेड का पूर्वाभ्यास शुरू हुआ, जो करीब एक सप्ताह चलेगा। तेरह अगस्त को फुल ड्रेस रिहर्सल होगा। मोराबादी मैदान में आयोजित स्वतंत्रता दिवस समारोह में सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, एसएसबी, जैप, जिला पुलिस बल, एनडीआरएफ और फायर ब्रिगेड की टुकड़ी शामिल होगी। शनिवार को सभी टुकड़ी ने करीब दो घंटे तक अभ्यास किया। जैक बोर्ड सप्लीमेंट्री और कंपार्टमेंटल देने वाले छात्रों को मिलेगा वार्षिक परीक्षा का certificate. Jharkhand academic council matric और इंटरमीडिएट के असफल और रिजल्ट सुधारने के लिए सप्लीमेंट्री, कंपार्टमेंटल या फिर नए सिरे से परीक्षा देने वाले छात्र छात्राओं को वार्षिक परीक्षा का ही सर्टिफिकेट मिलेगा। उनके सर्टिफिकेट पर ना तो सप्लीमेंट्री लिखा रहेगा और न ही कंपार्टमेंटल। सभी में मैट्रिक का इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2021 लिखा रहेगा। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं को यह लाभ देने का निर्णय लिया है। झारखंड में वज्रपात से 16 लोगों की मौत। झारखंड में आसमानी बिजली गिरने से 16 लोगों की मौत हो गई है। बता दें, अधिकांश मामले ग्रामीण क्षेत्रों के हैं। खेतीबाड़ी का समय होने के कारण लोग खेतों में काम करने गए थे, इसी दौरान हुई वज्रपात से मौत हो गई है। हिनू नदी से अतिक्रमण हटाने का निर्देश। झारखंड हाई कोर्ट ने हिनू नदी को हर हाल में अतिक्रमण मुक्त करने का निर्देश दिया है। एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने नदी का अतिक्रमण कर बनाए गए एक व्यावसायिक भवन को गलत बताया और भवन के मालिक को अतिक्रमण हटाने का अंतिम मौका दिया है। बता दें, कोर्ट ने दो माह का समय देते हुए कहा कि यदि इस अवधि में अतिक्रमण नहीं हटाया गया तो जिला प्रशासन और रांची नगर निगम अतिक्रमण हटाने के लिए स्वतंत्र हैं। अतिक्रमण हटाने का खर्च भी भवन मालिक से वसूला जाएगा। छह माह के बाद आठ जिलों में बिजली आपूर्ति बेहतर। झारखंड के आठ जिलों में अगले छह महीने के दौरान निर्बाध बिजली आपूर्ति करने का काम अंतिम चरण में है। बता दें, साल के अंत तक चार ग्रिड सब स्टेशन बनकर तैयार हो जाएंगे। काम पूरा होने पर सूबे के आठ जिलों धनबाद, बोकारो, चतरा, गुमला, दुमका, लातेहार, गढ़वा और लोहरदगा में बिजली आपूर्ति बेहतर हो जाएगी। इसमें चतरा का ग्रिड सब स्टेशन बन चुका है। वहीं तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन से गोविंदपुर के बीच 220 केवी ट्रांसमिशन लाइन भी लगभग तैयार हो गया है। तीसरी लहर से निपटने को तैयार हो रहे पैंसठ हजार स्वयंसेवक। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए प्रदेश में भाजपा पैंसठ हजार दो सौ छप्पन स्वास्थ्य स्वयंसेवक को तैयार करेगी। इस अभियान के तहत प्रदेश के हर गांव में दो स्वयंसेवकों को प्रशिक्षित किए जाएंगे। यह जानकारी प्रदेश उपाध्यक्ष सह स्वास्थ्य स्वयंसेवक अभियान की प्रदेश संयोजिका गंगोत्री कुजूर ने दी है। उन्होंने कहा है कि कोरोना जैसी कठिन चुनौतियों के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत ने कोरोना से अभूतपूर्व लड़ाई लड़ी है।
रांची में बनेगा ऑटोमेटिक टॉयलेट। नगर निगम की ओर से शहर में रांची रेलवे स्टेशन की तर्ज पर ऑटोमेटिक टॉयलेट का निर्माण कराया जाएगा। बता दें, ऑटोमेटिक टॉयलेट में कॉइन डालने पर ही दरवाज़ा खुलेगा, इसके बाद ही लोग इसका प्रयोग कर सकेंगे। राजधानी रांची को साफ सुथरा और स्वच्छ बनाने को लेकर नगर निगम गंभीर हो गया है। स्मार्ट सिटी के लिए रांची का सिलेक्शन किए जाने के बाद नगर निगम इस तरह के प्रयोग कर रहा है ताकि शहर को साफ रखा जा सके। इकतीस अगस्त तक पेंशन भुगतान नहीं तो वेतन पर रोक, हाईकोर्ट। jharkhand हाईकोर्ट ने रांची विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार को पेंशन की बकाया का भुगतान करने के लिए इकतीस अगस्त तक का समय दिया है। इकतीस अगस्त तक भुगतान नहीं किए जाने पर रजिस्ट्रार के वेतन पर रोक लगा दी जाएगी। jharkhand हाईकोर्ट ने मंजू शर्मा समेत तिहत्तर लोगों की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया है। jharkhand के धनबाद सिविल कोर्ट के जज उत्तम आनंद हत्याकांड की जांच कर रही सीबीआई की टीम ने शनिवार को घटनास्थल पर जाकर सीन रिक्रिएट किया। इसकी वीडियोग्राफी भी की गई। टीम ने हर पहलू की जानकारी ली। इस दौरान सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम थे। बता दें, धनबाद के जज उत्तम आनंद हत्याकांड मामले की जांच कर रही सीबीआई टीम ने शनिवार को घटनास्थल पर सीन रिक्रिएट किए। जांच टीम ने लगभग दो घंटे तक घटना के हर पहलू की जानकारी ली। राजद सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव से जुड़ी एक बड़ी खबर है। बता दें, लालू प्रसाद को फिर जेल जाना पड़ सकता है। अगले दो माह में केस की सुनवाई पूरी हो सकती है। रांची जिले के डोरंडा कोषागार से हुई अवैध निकासी के मामले में शनिवार को अभियोजन पक्ष की ओर से बहस पूरी कर ली गई है। सीबीआई के विशेष जज एसके शशि की अदालत ने अभियुक्त पक्ष को बहस के लिए दो दिन बाद 9 अगस्त का समय दिया है। रिम्स परिसर स्थित दवाई दोस्त को बंद करने के फरमान के बाद लोगों में आक्रोश है। बता दें, रिम्स प्रशासन के आदेश के बाद रांची महानगर युवा सोच द्वारा अस्पताल परिसर में हस्ताक्षर अभियान चलाया गया। युवा सोच के सचिव कृष्णा मिश्रा ने कहा कि दवाई दोस्त जरूरतमंद लोगों के लिए संजीवनी का काम कर रहा था। केंद्र के बंद हो जाने से गरीब लोगों की जेब पर असर पड़ेगा। दवाई खरीदने के लिए ज़्यादा पैसा खर्च करने होंगे। साथ ही दवाई के नाम पर गोरख धंधा भी शुरू हो जाएगा। बता दें, हस्ताक्षर अभियान में शामिल लोगों के साथ आम लोगों ने भी कहा कि दवाई दोस्त को बंद करने से पहले रिम्स प्रबंधन को वैकल्पिक व्यवस्था करनी चाहिए थी। धन्यवाद।